महिंद्रा ने अपनी थार को लॉन्च करने के लिए इतना ज़्यादा टाइम ले लिया है कि क्या बताएं, लेकिन सबको उम्मीद है कि mahindra thar जल्दी से जल्दी लॉन्च हो जाए ताकि उनका जो वेट है ख़त्म हो जाए, वो परचेज कर पाएँ इस आइकॉनिक व्हीकल को। जी हाँ, क्योंकि ये एक ऐसी गाड़ी है जिसको हर कोई परचेज करना चाहता है, लेकिन इसकी कुछ लिमिटेशंस की वजह से इसको छोड़ देता है। लेकिन हम उन सब के बारे में बात नहीं करेंगे, आज हम बात करेंगे mahindra thar 2020 के सारे फीचर्स के बारे में। जी हाँ, जितने भी फीचर्स उसके अंदर आएंगे, जितने भी चेंजेस उसके अंदर आएंगे, और हाँ, वीडियो को एंड तक जरूर देखना। उसके अंदर बताऊंगा मैं आपको कि गाड़ी के कौन कौन से वेरिएंट्स आएंगे और कौन कौन से वेरिएंट्स के अंदर आपको क्या क्या मिलने वाला है। जय हिंद दोस्तों, मैं हूं विक्रम सिंह और आप देख रहे हैं My Motor Gaadi का यूट्यूब चैनल। शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले जाकर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और हाँ, अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना इस वीडियो को। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले फ्रंट से स्टार्ट करते हैं। देखिए, जो गाड़ी का लुक है वो आपको देखने में लग रहा होगा जीप रैंगलर जैसा है। जी हाँ, देखने में तो लग रहा है जीप रैंगलर जैसा है, लेकिन बहुत सारे ऐसे चेंजेस है गाड़ी के अंदर जो इसको जीप रैंगलर से अलग बना। जैसे इसका जो साइड फेंडर है, जीप रैंगलर में क्या होता है, जो साइड फेंडर है बहुत चौड़ा होता है और वो स्टार्ट होता है डोर से लेके फ्रंट तक। लेकिन इस mahindra thar के अंदर क्या है, ये बॉडी का एक पार्ट है फेंडर। बॉडी के पार्ट को थोड़ा सा एक्सटेंड करने के लिए छोटा सा फेंडर लगाया गया है, तो ये बहुत बड़ा डिफरेंस है। गाड़ी की जो लाइट्स हैं वो LED ना होके हेलोजन लैंप्स अभी तक हैं। जी हाँ, अभी तक जितने भी टेस्ट व्हीकल देखे गए उनके अंदर हेलोजन लैंप्स ही दिखाई दे रहे हैं। तो बहुत सारे ऐसे छोटे मोटे चेंजेस हैं जो रैंगलर से इसको अलग बनाया। चलिए इसके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले जो फ्रंट लुक है उसका जो डिज़ाइन बनाया गया है वो थोड़ा सा एरोडायनामिक बनाया गया है। पहली वाली थार के अंदर क्या था, एकदम फ्लैट बॉक्सी लुक था, जिसकी वजह से गाड़ी की जो माइलेज थी वो थोड़ी कम हो जाती थी। लेकिन इस बार क्या हो रहा है कि गाड़ी को थोड़ा सा एरोडायनामिक बनाया गया है, इसलिए गाड़ी का जो फ्रंट ग्रिल है उसको थोड़ा सा कर्व दिया गया है और जो हुड है उसको भी थोड़ा कर्व दिया गया है, जिसकी वजह से गाड़ी की जो एरोडायनामिक्स है थोड़ी सुधर जाती है। गाड़ी का जो फ्रंट बम्पर है उसको हाइट में थोड़ा ऊपर किया गया है, जिसकी वजह से अप्रोच एंगल थोड़ा अच्छा हो जाए, अप्रोच एंगल थोड़ा बेटर हो जाए। इंजन गार्ड लगाया गया है और इंजन गार्ड प्लास्टिक का नहीं है, प्रॉपर मेटल का इंजन गार्ड है, क्योंकि ये एक ऑफ रोडिंग गाड़ी होने वाली है, इसकी वजह से एक मेटल का इंजन गार्ड दिया गया है। जो फ्रंट बम्पर है उसके अंदर ही आपको फॉग लैंप दिखाई देंगे और जो फॉग लैंप आपको दिखाई देंगे वो आपको टॉप वेरिएंट में दिखाई देंगे, बेस वेरिएंट में आपको दिखाई बिल्कुल नहीं देने वाले। जो इंडिकेटर है वो दो टाइप के इंडिकेटर आने वाले हैं, एक तो जो बेसिक जो पुराने वाली थार के अंदर आते थे और दूसरे LED indicators. और जो LED indicators आने वाले हैं वो फेंडर्स के अंदर फिट किए गए हैं। टोटल 4 वेरिएंट आने वाले हैं थार के अंदर। इसके बारे में आपको वीडियो के एंड में बताऊंगा, तो वीडियो को कंटिन्यूसली देखते रहिए। अब जो इंजन का हुड है उसको रोकने के लिए हुड लेचेस लगाए गए हैं। आपने देखा होगा किसी कार के अंदर आपको हुड लेचेस दिखाई नहीं देंगे, लेकिन इस mahindra thar के अंदर हुड लेचेस की जरूरत क्यों पड़ जाती है मैं बताता हूँ आपको। क्योंकि जब ऑफरोडिंग करते हैं तो गाड़ी ऐसे टेढ़े मेढ़े होती रहती है, तो इसकी वजह से जो हुड है उसके खुलने के बहुत ज़्यादा चांसेस हो जाते हैं। इसको रोकने के लिए गाड़ी को हुड लेचेस लगाए गए हैं ताकि उस हुड को अपनी जगह पर रखा जा सके। वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है, लेकिन जगह पर बने रहिए, इस वीडियो को पूरा देखिए, तभी आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल पाएगी। जो साइड फेंडर्स हैं, पहली वाली थार के अंदर इतने चौड़े साइड फेंडर्स नहीं आते थे, लेकिन इस वाली थार के अंदर बहुत ही चौड़े साइड फेंडर्स आ रहे हैं। और दूसरा जो चेंज आ रहा है वो है एक्सल्स के ऊपर, यानी कि जो फ्रंट टायर है उसका जो विड्थ है वो भी जो फेंडर्स है उसके बराबर है। प्लस जो रियर एक्सल है, यानी कि जो पीछे वाला टायर है उसकी जो विड्थ है वो भी फ्रंट वाले एक्सल के साथ मैच करती है। पहली वाले थार में क्या था, जो रियर एक्सल था वो फ्रंट एक्सल से थोड़ा छोटा था, जिसकी वजह से होती क्या थी, गाड़ी की स्टेबिलिटी बिल्कुल भी नहीं बन पाती थी। और वही हाल होता है बोलेरो के साथ। अब की बार इस थार के अंदर क्या किया गया है, जो स्टेबिलिटी अच्छी करने के लिए साइड फेंडर्स तक टायर को लेके आया गया है, यानी कि टायर्स को बॉडी से थोड़ा बाहर एक्सट्रूड किया गया है जितना फ्रंट वाले को किया गया है। फ्रंट सस्पेंशन की बात करें, फ्रंट सस्पेंशन डबल विशबोन होने वाला है और रियर वाला solid axle multi link coil spring suspension होने वाला है। अब जो सस्पेंशन है इसके बारे में क्यों बता रहा हूँ आपको, देखिए जो फ्रंट सस्पेंशन है वो इंडिपेंडेंट है, यानी आपको ऑफ रोडिंग के टाइम पे बहुत ही मज़ा आने वाला है। और जो रियर सस्पेंशन चेंज किया गया वो काबिल तारीफ है, क्योंकि पुरानी वाली थार में लीफ स्प्रिंग सस्पेंशन दिए गए थे, यानी कि जो ट्रक्स वाले सस्पेंशन होते हैं, जो बोलेरो वाले सस्पेंशन होते हैं वो दिए गए थे, जिसकी वजह से राइडिंग क्वालिटी बिल्कुल ही घटिया थी इस गाड़ी की। गाड़ी का जो टो हुक है वो फ्रंट बम्पर के नीचे की तरफ दिया गया है, क्योंकि यहाँ इंडियन पेडेस्ट्रियन सेफ्टी नॉर्म्स के हिसाब से आप टो हुक को आगे नहीं लगा सकते। अब फ्रंट में जो विंडशील्ड है वो चेंज कर दी गई है, क्योंकि पुरानी वाली थार के अंदर जो बीडिंग वाली विंडशील्ड थी वो आती थी, जिसकी वजह से गाड़ी के अंदर लीकेज की बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो जाती थी। लेकिन इस बार एक पेस्टिंग वाली विंडशील्ड आ रही है, जिसकी वजह से पानी की लीकेज मुझे लगता नहीं कि होने वाली है, लेकिन अगर होगी तो उसको रिजॉल्व करना बहुत ही आसान रहेगा। जो विंडशील्ड है, पहले प्रोविजन था कि आप विंडशील्ड को फोल्ड भी कर सकते हैं, लेकिन इस बार इन्होंने विंडशील्ड को परमानेंटली फिक्स कर दिया, क्योंकि मैंने बहुत ही कम थार देखी जिनकी विंडशील्ड को फोल्ड किया जाता हो। उसके बाद साइड प्रोफाइल की बात करते हैं। साइड प्रोफाइल में अगर आपको दो वेरिएंट देखने को मिलेंगे, पहला जो लोअर वेरिएंट है जिसमें स्टील व्हील्स आते हैं और दूसरा आता है टॉप वेरिएंट जिसके अंदर अलॉय व्हील्स आते हैं। जो अलॉय व्हील्स का साइज़ है वो देखने में काफ़ी अच्छा लगता है और बड़े साइज़ के टायर हैं, यानी कि 17 से 18 इंच के टायर हो सकते हैं। पॉसिबिलिटी अच्छी खासी है कि 17 से 18 इंच के टायर्स होने चाहिए। और जो लोअर वेरिएंट है उसमें 15 से 16 इंच के टायर होने वाले हैं। तो आप साइड प्रोफाइल दोनों कंपेयर करके देख सकते हैं कि दोनों में कितना डिफरेंस है टायर साइज़ में। अब जो साइड फुट स्टेप है वो दो टाइप के होने वाले हैं, एक फ्लैट फुट स्टेप होने वाला है और एक पाइप वाला फुट स्टेप होने वाला है। जो पुरानी वाली थार थी वो पाइप वाला फुट स्टेप था, वो लोअर वेरिएंट के अंदर नई वाली थार के अंदर आने वाला है। और जो फ्लैट फुट स्टेप है वो टॉप वेरिएंट के अंदर आने वाला है, जिसके अंदर Hardtop के साथ आने वाली है। तो दोनों में डिफरेंस रहने वाले हैं। अब दोनों के दोनों बहुत ही काबिल फुट स्टेप होते हैं, लेकिन जो लुक आती है इन दोनों से, दोनों की अलग अलग लुक आती है। अब थार के डोर के बारे में बात करें, जो पहली वाली थार थी उसके जो डोर्स थे वो इतने प्रॉपर फिट नहीं होते थे, ऐसे लगता था डोर्स को उठा के लगा दिया गया लेकिन उनकी फिटिंग चेक नहीं की गई। इसकी वजह से एक नुकसान और होता था, जो एरोडायनेमिक्स है गाड़ी का वो खराब होता था। लेकिन इस वाली थार के अंदर उन्होंने प्रॉपर ध्यान दिया है कि गाड़ी की बॉडी के साथ जो डोर है वो एकदम प्रॉपर स्नग फिट हो जाए, जिसकी वजह से एरोडायनेमिक्स और अच्छे हो जाए।
गाड़ी का जो डोर हैंडल पुरानी वाली थार की तरह ऊपर की तरफ उठने वाला है। गाड़ी का जो आउटसाइड रियर व्यू मिरर है वो बेसिक ही रहने वाला है, जहां तक अभी देखने को मिल रहा है। अब गाड़ी के पीछे की तरफ जाते हैं। पीछे की तरफ जो सबसे टॉप वेरिएंट है उसके अंदर हमें देखने को मिल रहा है जो टेल लाइट्स हैं वो LED भी हैं, प्लस जो बेसिक लाइट्स आती हैं थार के अंदर, पुरानी वाली थार के अंदर आती थी वो भी हैं। जो लोअर वेरिएंट है उसके अंदर बेसिक आने वाली है और जो टॉप वेरिएंट है उसके अंदर LED lights आने वाली है। LED lights देखने में काफ़ी सुंदर लगती है। रियर जो बम्पर है उसको चेंज किया गया है और रियर बम्पर के अंदर ही हमें टो हुक मिलता है, प्लस जो हमारी नंबर प्लेट है उसके लिए जगह मिलती है। गाड़ी का जो रियर डोर है उसकी जो हैंडल प्लेसमेंट है वो थोड़ी चेंज कर दी गई है। अब की बार हैंडल जो है वो काफ़ी अच्छा होने वाला है। पहले वाली थार में क्या था, जो हैंडल था पीछे वाला उसके अंदर हाथ फंस जाता था खोलते टाइम पे, लेकिन इस वाली थार के अंदर ऐसा नहीं होने वाला, ओपन हैंडल होने वाला है खोलने के लिए। गाड़ी के रियर डोर के ऊपर कोई भी वाइपर नहीं होने वाले, कोई भी वॉशर नहीं होने वाला। ये मुझे लगता है कि ये होना ज़रूरी था गाड़ी के अंदर। गाड़ी के ब्रेकिंग के अंदर दो टाइप के ऑप्शन रहने वाले हैं। पहला रहने वाला है फ्रंट डिस्क ब्रेक ओनली और दूसरा रहने वाला है ऑल व्हील डिस्क ब्रेक। अब जो ऑल व्हील डिस्क ब्रेक है वो ऊपर के दो वेरिएंट के अंदर आने वाले हैं, ऊपर के टॉप 2 वेरिएंट्स के अंदर आने वाले हैं, और जो फ्रंट डिस्क ब्रेक है वो नीचे वाले दो वेरिएंट्स के अंदर आने वाला है। अब जो चार वेरिएंट्स के बारे में मैं बात कर रहा हूँ उसको मैं आपको वीडियो के आगे एक्सप्लेन करूंगा, तो वीडियो को पूरा देखना मत भूलिएगा, वीडियो को छोड़िएगा नहीं यहाँ पर। अब गाड़ी के साइड में आपको एक बहुत ही छोटी सी चीज़ देखने को मिलेगी, वो है इसका एंटीना। जी हाँ, गाड़ी के अंदर स्टीरियो रहेगा तो उसका एंटीना कहीं ना कहीं प्लेस करेंगे। गाड़ी के ऊपर की तरफ एंटीना प्लेस नहीं किया गया है, गाड़ी के साइड की तरफ एंटीना प्लेस किया गया है। अब ये तो थी गाड़ी के बाहर की बातें। अब गाड़ी के अंदर चलते हैं। गाड़ी के अंदर बहुत सारे चेंजेस हमें, जो मेन चेंजेस है वो देखने को मिल रहे हैं। सबसे पहला जो चेंज मिल रहा है हमें वो है roll cage bar. Base variant से लेके ही रोल बार आने वाले हैं, जिसकी वजह से गाड़ी की सेफ्टी काफ़ी अच्छी हो जाती है गाड़ी रोल कर जाती है तो, क्योंकि गाड़ी को ऑफ रोडिंग के लिए बनाया जाएगा, इसलिए गाड़ी के अंदर रोल बार केज होने ज़रूरी है। गाड़ी की जो रियर सीटिंग है फ्रंट फेसिंग भी हो सकती है और साइड फेसिंग दोनों ही हो सकती है, वो डिपेंड करेगा आप कौन सा मॉडल चूज करेंगे। गाड़ी के फ्रंट सीटिंग की बात करें तो गाड़ी की जो सीट्स है वो काफ़ी अच्छी देखने को मिल रही है, काफ़ी अच्छा जो अपना थाई सपोर्ट है वो भी देखने को मिल रहा है और बकेट सीट्स दिखाई दे रही है। प्लस जो टॉप वेरिएंट रहने वाला है उसके अंदर लंबार सपोर्ट भी दिखाई दे रहा है। गाड़ी के डैशबोर्ड के बारे में बात करें तो गाड़ी का डैशबोर्ड एक डिजिटल MID होने वाला है, प्लस एनालॉग भी होने वाला है, दोनों के दोनों का मिक्सचर होने वाला है, जैसा कि हम XUV 300 के देख सकते हैं। उसके बाद जो स्टीयरिंग है, स्टीयरिंग के ऊपर कंट्रोल्स माउंटेड रहेंगे, प्लस एक क्रूज कंट्रोल भी रहेगा गाड़ी के अंदर। जी हाँ, क्रूज कंट्रोल mahindra thar के अंदर अगर आ जाता है तो बहुत ही फायदा रहने वाला है। गाड़ी के अंदर ABS को ऑफ करने का ऑप्शन रहेगा, EBD को ऑफ करने का ऑप्शन रहेगा, सीट बेल्ट रिमाइंडर को ऑन ऑफ करने का ऑप्शन रहेगा, क्योंकि ऑफ रोडिंग के टाइम पे इन सब चीज़ों की ज़रूरत नहीं होती और ABS of रहे तो ही बेटर होता है ऑफ रोडिंग के टाइम पे। उसके बाद बहुत सारे ऐसे कंट्रोल्स भी होने वाले जो नॉर्मल गाड़ी के अंदर नहीं होते, जैसे हम ट्रैक्शन कंट्रोल्स को ऑफ कर सकते हैं, हिल डिसेंट कंट्रोल को ऑफ कर सकते हैं, हिल क्लाइंब कंट्रोल्स को भी ऑफ कर सकते हैं। तो ऑन ऑफ करने के बहुत सारे बटन्स रहने वाले हैं, प्लस एयरबैग को ऑन ऑफ करने का ऑप्शन भी रहने वाला है। जी हाँ, ऑफ रोडिंग के टाइम पे एयरबैग्स नहीं खुले तो ही बेटर रहता है, इसलिए एयरबैग्स को भी ऑफ करने का ऑप्शन रहने वाला है। गाड़ी के अंदर इंफोटेनमेंट सिस्टम रहने वाला है 7 इंच का, टच स्क्रीन प्लस बटन्स के साथ रहने वाला है। गाड़ी के अंदर एक एयरक्राफ्ट टाइप के बटन्स रहने वाले हैं ऑन ऑफ करने के लिए, प्लस जो AC fans है वो राउंड शेप में आने वाले हैं। गाड़ी के अंदर ग्रैब हैंडल आने वाले हैं दोनों पैसेंजर्स के लिए, ताकि आराम से पकड़ के चढ़ सके। और प्लस एक ग्रैब हैंडल डैशबोर्ड के ऊपर भी आने वाला है ताकि ऑफरोडिंग के टाइम पर आराम से पकड़ के बैठा जा सके। गाड़ी के अंदर बेसिक सेफ्टी फीचर रहने वाले जो गवर्नमेंट ने कंपलसरी किए, जैसे 2 एयर बैग रहने चाहिए, ABS with EBD होनी चाहिए, प्लस गाड़ी के अंदर ट्रैक्शन कंट्रोल रहेगा, ESC रहेगा, इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी कंट्रोल रहेगा। तो ऐसे बहुत सारे बेसिक फीचर रहने वाले गाड़ी के अंदर। और हर एक variant from base to top variant 4x4 capable रहेगा। जी हाँ, ये बहुत ही अच्छी बात है। और इस गाड़ी के अंदर 2 वेरिएंट आएंगे, पेट्रोल आएगा और डीजल वेरिएंट आएगा। और डीजल और पेट्रोल दोनों के अंदर ऑटोमेटिक वेरिएंट भी आएगा। गाड़ी के अंदर आपको बेसिक सारी कंट्रोल मिलने वाले, AC का फ्लो भी काफ़ी अच्छा होने वाला है क्योंकि हार्ड टॉप रहने वाला है और हार्ड टॉप की वजह से जो इंसुलेशन है काफ़ी अच्छा होने वाला है। लेकिन एक दिक्कत आपको रहने वाली है, जो पीछे वाली सीट्स के ऊपर अगर आपको बैठना है तो आपको फ्रंट से जाना पड़ेगा, फ्रंट पैसेंजर सीट को हटा के जाना पड़ेगा। तो ये थोड़ा सा डिफिकल्ट टास्क रहने वाला है। इसके लिए महिंद्रा किस टाइप की सीट प्रोवाइड करने वाला है ये थोड़ा सा सोचने वाली बात है। 1 लीटर बोतल होल्डर का प्लेसमेंट भी दिया गया है डोर पैड्स में। डोर पैड्स जो है पहले वाली थार में बहुत ही बेसिक थे, मतलब कुछ भी नहीं था डोर पैड्स के अंदर, लेकिन इस वाली थार के अंदर डोर पैड्स का काफ़ी अच्छा डिज़ाइन बनाया गया है। 1 लीटर बोतल होल्डर दिया गया है, पावर विंडोज़ दिए गए हैं गाड़ी के अंदर, 6 मैनुअल गियर्स दिए गए हैं, प्लस 1 रिवर्स गियर दिया गया है। और जो सेंटर कंसोल है जहाँ पर गियर और 4x4 liver की प्लेसमेंट की गई वो महिंद्रा TUV 300 से लिया गया है। जो पावर विंडोज़ के कंट्रोल हैं वो सेंटर में दिए गए हैं और जो इंफोटेनमेंट के स्पीकर्स हैं वो ऊपर की तरफ दिए गए हैं, जिससे अगर आप डोर पैनल्स को निकाल भी दें तब भी आपकी इंफोटेनमेंट सिस्टम चलता रहे। जी हाँ, mahindra thar के अंदर अब की बार डोर पैनल्स को निकालने का ऑप्शन मिलने वाला है। सोच के देखिए, आप ऐसी थार चला रहे हैं जिसके डोर्स भी नहीं है और फुल्ली ओपन थार चला रहे हैं आप, तो काफ़ी अच्छी बात रहने वाली है। तो ये थी थार के बारे में पूरी बेसिक इन्फॉर्मेशन। अब मैं बताता हूँ आपको कौन कौन से वेरिएंट्स आने वाले हैं। सबसे पहला जो वेरिएंट आने वाला है वो आ रहा है soft Top का। उसमें आपको ज़्यादा कुछ फीचर्स नहीं मिलने वाले। उसमें आपको 4x4 का सिस्टम मिलने वाला है, पेट्रोल और डीजल दोनों में ऑप्शन रहेगा ये अवेलेबल, 6 गियर्स का ऑप्शन रहेगा, प्लस एक रिवर्स गियर का ऑप्शन रहेगा। इंफोटेनमेंट सिस्टम नहीं रहेगा आपको, पावर विंडोज़ नहीं रहने वाले, सेंट्रल लॉकिंग नहीं रहने वाली। जो सीटिंग कैपेसिटी रहेगी वो साइड फेसिंग रहने वाली है, क्योंकि ये एक soft Top वेरिएंट है, इसको soft Top को निकाला जा सकता है। बहुत सारे और भी यूजेस हो सकते हैं इस गाड़ी के। आप इसको जंगल सफारी के लिए लेके जाएंगे तो आपको साइड फेसिंग सीट्स ज़्यादा बेटर रहेंगी, इसलिए इसके अंदर ज़्यादा कोई फीचर रहने नहीं वाला। जो व्हील्स रहेंगे वो स्टील रिम के रहेंगे और ये गाड़ी ऑटोमेटिक के अंदर अवेलेबल नहीं रहने वाली। उसके बाद जो वेरिएंट आएगा वो आएगा हार्ड टॉप वेरिएंट। ये वेरिएंट भी सेम बेस वेरिएंट जैसा ही है, बस इसमें डिफरेंस क्या रहेगा, इसके अंदर एक हार्ड टॉप रहेगा। तो अब इस हार्ड टॉप के आने के बाद आप क्या कर सकते हैं, आफ्टर मार्केट फिटिंग करा सकते हैं, जैसे आपका स्टीरियो लगवाना है, आपको लाइट्स लगवानी है, काफ़ी सारे चेंजेस आप करवा सकते हैं। उसके बाद जो वेरिएंट आने वाला है वो आने वाला है Convertable हार्ड टॉप। जी हाँ, ये वेरिएंट सबसे बेस्ट रहेगा उन लोगों के लिए जिनको वैल्यू फॉर मनी चाहिए। इस वेरिएंट के अंदर आपको ऑप्शन रहेगा कि आप हार्ड टॉप को निकाल सकते हैं। जी हाँ, निकाल सकते हैं। अब इसमें डिफरेंस क्या रहेगा, इसका जो पीछे वाला डोर है यानी रियर डोर है वो स्प्लिट में खुलने वाला है। अब ये जो है इसके अंदर आपको इंफोटेनमेंट सिस्टम भी मिलेगा, क्रूज कंट्रोल भी मिलेगा और ऐसे बहुत सारे फीचर्स मिलने वाले हैं। अब इसके बाद जो वेरिएंट आने वाला है वो आने वाला है आपका Sunroof वाला ऑप्शन। जी हाँ, हार्ड टॉप के अंदर Sunroof वाला ऑप्शन। अब ये जो हार्ड टॉप रहेगा ये फिक्स रहेगा, इसको निकाला नहीं जा सकता, लेकिन इसके अंदर एक Sunroof रहेगा, वो इलेक्ट्रॉनिक रहेगा, मैनुअल रहेगा, उसके बारे में कोई कंफर्मेशन नहीं है, लेकिन ये सबसे टॉप वेरिएंट रहेगा। इसके अंदर आपको 18 या 17 इंचेस अलॉय व्हील मिल सकते हैं, ऑल टेरेन टायर्स मिल सकते हैं। अब ये जो spy shots आ रहे हैं ये मिक्स्ड आ रहे हैं, कभी बेस वेरिएंट का देखने को मिल रहा है, कभी Convertable हार्ड टॉप वाला वेरिएंट देखने को मिल रहा है, कभी हमको हार्ड टॉप वाला वेरिएंट देखने को मिल रहा है, या फिर कभी कभी हमको Sunroof वाला ऑप्शन देखने को भी मिल रहा है। अब ये डिपेंड करता है आपके ऊपर कि आपकी रिक्वायरमेंट क्या है। जहाँ तक मुझे लगता है जो सेकंड वेरिएंट है जो हार्ड टॉप के साथ आता है सबसे पहले वो ज़्यादा बिकेगा, और जो दूसरा वेरिएंट है वो है टॉप मॉडल जो Sunroof के साथ आता है, वो सबसे ज़्यादा बिकने वाला है। देखिए बेसिक चीज़ है कि इंडियंस को Sunroof का बहुत ज़्यादा शौक होता है। अब Convertable में क्या है, आपको Sunroof नहीं मिलने वाले, आपको मैनुअली पूरा निकालना पड़ेगा, प्लस आपको एसी का इफेक्ट बिल्कुल खत्म हो जाएगा जिस टाइम पे आप हार्ड टॉप निकालते हैं। तो इंडिया के अंदर बिना एसी के कोई भी गाड़ी चल नहीं सकती, इसलिए Convertable हार्ड टॉप का कोई लॉजिक बनता नहीं इंडिया के अंदर। लेकिन Sunroof जब रहेगी वो कवर रहेगी, प्लस हवा को अंदर नहीं आने देगी और एसी का इफेक्ट थोड़ा अच्छा रहेगा Convertable हार्ड टॉप के कंपेरिजन में किया जाए तो। अब जो टॉप वेरिएंट रहेगा डीजल ऑटोमेटिक, उसका जो प्राइसिंग रहने वाला है वो रहने वाला है 13 लाख से लेकर 14 लाख के बीच में, और जो पेट्रोल वेरिएंट टॉप मॉडल रहेगा उसका 1.5 लाख के आसपास कम प्राइस होने वाला है। अभी डिपेंड करता है महिंद्रा की जो मार्केटिंग टीम है वो कितना प्राइसिंग रखती है, कब लॉन्च करती है। हालांकि इसका लॉन्च जुलाई एंड में होने वाला था या फिर अगस्त स्टार्टिंग में होने वाला था, अभी तक कोई न्यूज़ नहीं आई है। अब ये डिपेंड करता है कि महिंद्रा कब लॉन्च करेगी उस गाड़ी को, किस प्राइस पॉइंट पे लॉन्च करेगी, ये तो भगवान ही जानते हैं। उम्मीद करता हूँ कि ये जो इन्फॉर्मेशन मैं आपको दी है आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलता हूँ आपसे ऐसी किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।